हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल स्मार्ट वैल्यू नरिश हेल्थ एन वेल्नेस में दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं नरिश वीड़ ग्रास क्या होता है और इसके इस्तिमाल से हमें क्या-क्या फाइदे होते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी लोगों को धन्वाद देना चाहते हैं कि आप सभी लोगों ने हमारे चैनल को इतना आगे बढ़ाया और हमारे चैनल को और भी आगे बढ़ाने के लिए आपको हमारा साथ देना है अभी तक जिन्हों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन ओन कर लें उसके लिए आपको बैल आइकन पर क्लिक करके और पर क्लिक कर देना है जिससे कि आपको हमारी आने वाली सारी वीडियो का मिलता रहे चलिए अब हम वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको बता देते हैं कि वीड ग्रास क्या है वीड ग्रास प्रकरती में ना जाने कितने ही जड़ी बूटी मान और जीवन का उधार करने के लिए समाविस्ट रहें उनमें से एक है गेहूं के जौरे गेहूं के जौरे में क्लोरोफिल, विटामिन, स्केलशियम, मैगनीशियम, आयोडीन, सेलीनियम, जिंक, आइरन, आधी तत्व अच्छी मात्रा में नहें थैं और इसे पोशक तत्व का घर माना जाता है सरदी हो या घर्मी हर मौसम में सेहत का सबसे खास खयाल रखना पड़ता है हर मौसम में शरीर को विटामिन, स्केलशियम, खनेच और प्रोटीन की खास जरूरत होती है खुद को बिमारी से बचाने और हेल्दी रहने के लिए आप कई चीजों का सेवन करते हैं लेकिन इसके बावजूद भी आप कई छोटी छोटी परिशानियों की चपेट में आ जाते हैं यही प्रॉब्लम आगे जाकर बड़ी बिमारी का कारण बन जाती है और आज हम आपको हर मौसम में स्वस्त रहने वाली चीज के बारे में बताने जा रहे हैं और वो चीज है नरिश वीड ग्रास वीड ग्रास में फैट की मातरा तो कम होती है साथ ही इसमें प्रोटीन, 38 फीसदी विटामिन, केल्शियम और खनेज भरपूर मातरा में होता है तो चलिए अब हम जानते हैं कि नरिश वीड ग्रास की क्या-क्या फाइदे हैं और ये किन-किन बिमारियों को ठीक करने में मदद करता है नमबर एक, भूग को कम करना न्यूट्रियन से भरपूर वीड ग्रास का सेवन शरीर में सबी जरूरी तत्पों की कमी को पूरा करता है इसका जूस पीने से भूग कम लगती है इसके अलावा, सुभा-सुभा खाली पेट इसका सेवन करने से दिन भर ओवर इटिंग से बचा सकता है नमबर दू, पाचन में सहायक वीड ग्रास में विटामिन B, अमीनो एसे और ऐसे एंजाइम सोते हैं जो खाना पचाने में मदद करते हैं इसके अलावा, रोजाना इसका सेवन ब्लट सरकूलेशन ठीक करने में मदद करता है नमबर तीन, जोडो में दर्द सरदियों में जोडों और गुटनों में दर्द की समस्या बढ़ जाती है ऐसे में इसका सेवन हर प्रकार के दर्द और जोडों में सूजन को दूर करने में मदद करता है इम्यून सिस्ट्रम कमजोर होने पर थकान और चक्कर आने जैसी परिशानिया होने लगती है वीट ग्रास में मौजूद क्लोरोफिल शरीर में आक्सीजन के प्रवा को सही रखता है जिससे कमजोरी नहीं होती है नमबर पांच साइनस की समस्या सरदी जुकाम की समस्या में सांस लेने की तकलीफ हो जाती है ऐसे में वीट ग्रास जूस का सेवन शरीर के टॉक्सिन को बाहर निकाल कर सांस लेने की परिशानी को दूर करता है नमबर छे लीवर की अंदरूनी सफाई धूमरपां शराब या ओली या स्पाइसी खाने से लीवर की समस्या हो जाती है ऐसे में वीट ग्रास का सेवन लीवर को अंदर से साफ करके आपको इसकी बिमारी से बचाता है नमबर साथ कैंसर इसमें मौजूद मिनरल शरीर के विशहले पदार्तों को बाहर निकाल कर आपको कैंसर की खत्रे से बचाते हैं इसका सेवन करने से शरीर में ब्लट का सही सर्कुलेशन होता है और ऑक्सीजन का भी प्रवाब बना रहता है जो कैंसर की खत्रे को शरीर से दूर रखता है नमबर आठ वीट ग्रास शरीर में ग्लूकोस की मात्रा को कंट्रोल करता है इसका सेवन डाइबिटीज मरीजों के लिए बेहत फाइदे मंद होता है तो दोस्तों ये थे नरिश वीट ग्रास के लाग अगर आप इस प्रोड़क को खरीदना चाहते हैं तो इस स्क्रीन पर दिये हुए नमबर पर आप कॉल या वाटसप के जरीए कॉन्टेक करके जानकारी ले सकते हैं कि ये प्रोड़क कहां से और कैसे लिया जा सकता है और अगर आप इस वीडियो को इंग्लिश वर्जन में देखना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो आपको बहुत ही जल्द मिल जाएगा जिसका नाम होगा नरिश वीडिग्रास एंड इस बेनिफिट तो दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताईए और प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए धनवाद